सो फ्रेंड्स बहुत सारे वीडियोस आए हैं, बड़कन्नी का भी वीडियो आया है कि मुझ पर सबने टैग लाइन लगा दिया और पिछला जो वीडियो था जिसमें तीन फीट हाइट वाला टाइटल था वो भी चेंज करके पूरे दिन का रूटीन कुछ ऐसा टाइटल डाल दिया। उधर जो अंकुश हैं उनका भी वीडियो आया, बग्गा मामा भाई विटामिन सी है ना, जो फेस वॉश है, जो मम्मा अर्थ का फेस वॉश है उसका प्रमोशन करते हुए दिख रहे हैं बैठ के प्रॉपर कैमरा लगा के, ठीक है। और वहां पे जो अंकुश हैं, अंकुश ने भी डाला है आज दोनों चैनलों पे वीडियो, ठीक है, उनके वीडियो की भी बात करेंगे। और छुटकन्नी जिज्जी भैया बहुत ही देर में आई हैं, चाह के भी वीडियो नहीं ला पा रही थी, तो उन पे तो बिल्कुल आज बात करनी बनती है। अंकुश के वीडियो की बात करेंगे, ट्रुथ 2010 से 2023 तक का सच, 18 तारीख 10 18 10 2023 मेमोरेबल। तो चलिए friends, welcome to my channel, it's me Swati. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग मज़े में होंगे और एकदम बढ़िया फर्स्ट क्लास होंगे। सबसे पहले मैं बात करती हूँ अंकुश के वीडियो की। तो आज अंकुश ने जो वीडियो स्टार्ट करी है, ना चाहते हुए भी इनको, क्योंकि शादी आ, का तैयारी चल रही है, बटना कोई सेरेमनी होती है उसमें जाना था, इन्होंने अपनी मम्मी को भी बोल दिया था कि मैं लेके जाऊंगा, लेकिन समहाउ इनको 18 तारीख को इनको कोर्ट एडवोकेट से मिलने जाना पड़ा। तो अचानक से फ़ोन आ गया और वो बता रहे थे कि 18/10 बहुत मेमोरेबल है, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें तारीखों में बात हो रही थी कि मेरे पापा की भी डेथ हुई थी, प्लस जो सिद्धार्थ है, है ना, और सिद्धार्थ की जो गुल्लक मैंने बनाई थी वो भी 18 तारीख को ही, तो जब वो आएगा अपने हाथों से फोड़ेगा और गुल्लक खोलेगा, तो कभी तो आएगा। वो वेट कर रहे हैं कि कब देखिए दिन आता है। बाकी मुझे लगता है कि विजिटेशन जो ये कह रहे हैं कि आने वाले टाइम पे 20 तारीख को भी मेरे को जाना है, तो 20 को भी कोर्ट हियरिंग है इनकी, और आज ही he was not ready to go, but वो गए हैं और सब कुछ ठीक रहा। अठारह तारीख का कह रहे हैं मुझे, मैं ना शादी इंजॉय कर पा रहा हूँ, बहुत सारी चीज़ें इंजॉय नहीं कर पा रहा हूँ। उधर कंचन वगैरह को भी दिखाया है, तो कहीं ना कहीं आने वाले टाइम पे 20 तारीख को शायद हो सकता है विजिटेशन हो, वो कह रहे थे मेरे लिए स्पेशल है, हो सकता है Sid से उनकी मुलाकात हो। तो चलिए उस वीडियो की भी बात करेंगे, लेकिन छुटकन्नी का जो वीडियो आया उस बारे में मैं बात करना चाहूंगी। टाइटल है सब तैयारी कर ली है, अब बस वेट है जाने की। देखिए इस तरह से जो टाइटल लिखे जाते हैं ना, अब लोगों को यही लगेगा कि क्या जिज्जी जाना वापस जा रही हैं, तो इन्होंने नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। वेट इनको है कि भैया जल्दी से ऊपर का काम हो, ताकि नवरात्रों में ही हम लोग छोटा सा पूजा, छोटा सा आ, हवन वगैरह कराएं और हम लोग ऊपर शिफ्ट हो जाएं। वो बात और है, बग्गा मामा ने कह दिया वो तभी होगा आ, जब हमारा पूरा काम कंप्लीट हो जाएगा। तो शायद जो नवरात्रि में जिज्जी कह रही थी शिफ्ट होने की, वो शायद जिज्जी की नहीं हो पाए। लेकिन यस, मेरे को तो पहले ही पता था, क्योंकि आप लोगों को पता ही होगा ये लोग कितना झूठ बोलते हैं। ऐसे इन्होंने बर्थडे पे भी बोला था कि उसके बर्थडे पे मैं जागरण कराऊंगी। जब जिज्जी आपको बोलना, जब कराना कुछ नहीं होता है, ठीक है, इन चीज़ों को आप इतना लाइटली लेते हो तो बोलते क्यों हो, है ना। तो चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं, और आपको अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इससे पहले भी मैंने भैया जो गधी की दुनिया है उस पर एक वीडियो बनाया है यार, आप लोग देखिए और आपको पसंद आता है तो लाइक भी करा करिए। आप लोग मेरे व्लॉग का इंतज़ार कर रहे हो, बट मैं चाह के भी व्लॉग नहीं बना पा रही हूँ, क्योंकि मैं क्या ही बताऊँ, मेरे पास नेल पेंट है ना लगाने का भी टाइम नहीं है, नेल्स कट करने का भी टाइम नहीं है, मैं बहुत ही ज़्यादा बिजी हूँ।
ये व्लॉग मेरा पुराना ही है, लेकिन you know edit करने में टाइम लगता है, सब चीज़ें देखनी पड़ती हैं। मैं अकेली जान क्या क्या करूँ, लेबरों की इतने बार चाय बनाऊँ, पूरा घर मेरे इस पैसों से बन रहा है, मैं क्या ही करूँ भैया, घर के भी देखूँ, खाना भी बनाऊँ। आज हमारे न्यू रूम, भैया आज जिज्जी ने कई बार अपना वो जो नया रूम है उसमें beige colour beige colour beige colour का पेंट हुआ है, बोल बोल के ना सही में परेशान कर दिया। सबसे पहले टाइल्स दिखा रही थी कि फाइनली आज ये जो टाइल्स के अंदर फिलिंग, टाइल्स के अंदर जो फिलिंग होती है, जिद्दी जिसको फिलिंग बोल रही थी, टाइल्स के अंदर जो फिलिंग है वो हो चुकी है और उसको इपॉक्सी बोलते हैं। तो वो बहुत अच्छा लग रहा है ये कमरा, न्यू रूम जहाँ पे टाइल्स लगी है वहाँ पे काम हो गया है और बहुत अच्छा लग रहा है। ऊपर का वॉशरूम बार बार दिखा रही थी तो नीचे कमेंट्स में भी बार बार लोग लिख रहे हैं कि ये बस अपना वॉशरूम ही दिखाती रहती है ऊपर का। हाँ ठीक है भैया बन गया, लेकिन बार बार वो टाइलें दिखाना। खैर हम बना रहे हैं आज तुलसी वाली चाय। तो तुलसी तोड़ी गई है और तुलसी का पानी बहुत हेल्दी होता है, जिज्जी ने निकाल लिया। अब दो तरह की तुलसी का भी वर्णन किया गया है, एक तुलसी से तुलसी निकाली जाती है जिसमें हम लोग चाय बनाते हैं और एक तुलसी है जिसमें पूजा की जाती है। बहुत हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं तुलसी के और सर्दियाँ आ रही हैं, बहुत रौनक वाला टाइम होता है। यह हमारा ऊपर भी पेंट का काम हो चुका है, बेज कलर ही कराएंगे यहाँ पे भी जो नीचे हुआ है। जिज्जी ने मेरे ख्याल से ये दो दिन का वीडियो है, नेक्स्ट डे इनका बेज कलर हो चुका था। ऊपर ऑलमोस्ट पेंट का काम, मास्टर बेडरूम वगैरह भी सब कुछ हो चुके हैं। बालकनी का जिज्जी कह रही थी कि अलग रंग का पेंट हम लोग कराएंगे। मैं जिज्जी कह रही थी कि ये बेज कलर जो हमने कराया अगर आप लोग को पसंद आएगा तो मैं ये जो कोड है एक्चुअली में जो मैंने सिलेक्ट किया है ये फोटो मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगी। अब जिज्जी करेंगी नहीं करेंगी है ये तो समय ही बताएगा। खैर शाम को सब अपने काम कर रहे हैं। नीचे जो सामने जो खेत है, किचन गार्डन है सॉरी, वहां से ये शूट कर रही थी। इनकी मदर नीचे बैठी हुई थी और वो लहसुन साफ कर रही थी। तो जिज्जी ने फिर सनसेट दिखाया, जो ये सूरज की रेस पड़ रही है, कितना सुंदर नज़ारा है। मुझे सनराइज सनसेट दोनों पसंद है। इसी बीच ये वीडियो आज का खत्म होता है। अच्छा रात का भी थोड़ा दिखा रही थी, ये है सनसेट, मुझे बहुत पसंद है। आजकल चंद्रमा इधर से निकलता है। <laughs> मुझे मुझे सनराइज सनसेट दोनों बहुत पसंद है। और नेक्स्ट डे का वीडियो हो गया मेरे ख्याल से इनको, क्योंकि ये इतनी बिजी हैं चाय बनाने में, खाना बनाने में, पूरा काम करने में, इनको लेबर के भी काम करने होते हैं, तो ये वीडियोस बना ही नहीं पा रही। दो तीन दिन का ये शूट करके रख लेती हूँ, फिर वॉइस ओवर करके, वॉइस ओवर में भी मतलब पीछे से आवाज़ें आ रही थी। और आज तो भैया लास्ट में मम्मी मम्मी ने आके डिस्टर्ब कर ही दिया जिज्जी को। खैर मुझे सनराइज सनसेट दोनों बहुत पसंद है, तो सनराइज की तारीफ कर रही थी। लगता है ठंड में हम सुबह आराम से धूप लें, बैठे धूप में। मैं ऊपर आती रहती हूँ, अब जिज्जी को पता है भैया ऊपर जाओ आओ, ऊपर आती रहती हूँ भैया, चाय पकड़ाने भी तो आना होता है किसको, अब कौन आएगा, बग्गा मामा तो भैया फोन पे बिज्जी। हाँ फिर से टॉयलेट रूम दिखा रही हैं जिज्जी। भैया जिज्जी आज जो तुमने बार बार, मतलब ठीक है यार एक बार दिखाओ, बार बार जो ऊपर जाके अपना टॉयलेट बाथरूम वगैरह टाइल्स वगैरह वो दिखा रही थी ना, मतलब बड़कन्नी दिखाती समझ आता है, तुम भी ये सब दिखाने लगी हो।
ये है रूम से नज़ारा हॉल से। तो जिज्जी ने हॉल से नज़ारा दिखाया, देखिए सनराइज़ कितना सुंदर नज़ारा है, खिड़कियों से दिखा रही थी, बहुत सुंदर है। मुझे लगता है रोज़ का यही कंटेंट दिखाई जा रही है मतलब और एक रूम टूर वीडियो जो कह रही थी, हाउस टूर वीडियो की ज़रूरत ही नहीं है जिज्जी, रोज़ आप इतना पका रहे हो दिखा दिखा के। खैर, हमारे फाइनली जिज्जी को याद ही नहीं था कि मैंने सिंक जो लग चुके हैं, है ना, जिज्जी ने जो गोल गोल सिंक लगवाए हैं, तो फाइनली कह रही थी कि माँ मैं आपको आज अपने वीडियो में सिंक जो किचन में लगे हैं वो भी दिखाऊंगी, मेरी पसंद के सिंक लगे हैं। हाँ, मैंने आराम से क्लीनिंग भी कर पाएंगे हम लोग इन सिंक में। वो वैसे वो नीचे जैसे लगे हैं वैसे सिंक नहीं है भैया, वैसे सिंक तो ये वाले सिंक जो तुमने लगवाए तो तुम्हारे ससुराल में भी लगे हुए थे, हैं जिज्जी। नीचे वाली सिंक पे थोड़ी दिक्कत होती है बर्तन क्लीन करने में। और किचन में जो शेल्फ है वो मैंने अपनी हाइट के हिसाब से थोड़ा नीचे ही रखवाया है। You know जो हम लोग कुकिंग करते हैं, है ना, तो किचन वो जो कुकर होता है उसमें मसाला वगैरह देखने में थोड़ी ईजी रहे, प्रॉब्लम ना हो। ये हमारा वॉशरूम, वॉशरूम में हर जगह टाइल्स में फिलिंग हुई है, तो इपॉक्सी का काम जो ये कह रही थी नीचे हुआ है, ये आज टाइलों में भी जो वॉशरूम की टाइल्स है वहाँ पे भी सारी फिलिंग का काम हो गया है। मुझे बहुत अच्छा लगता है हर चीज़। भैया मायके का काम हो रहा है, मायके का घर बनवा दिया जिज्जी ने, और अच्छा तो लगेगा ही। हाँ, और ससुराल में एक डाइनिंग टेबल और एक सोफ़ा कम बेड लगा, दोनों मिलके लाए थे, लेकिन उसको भी बार बार बोला गया डोरी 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 डोरी, ये है इनके हाल। खैर, फिर जिज्जी नीचे हर चीज़ को शूट कर रही थी। अब जिज्जी सोचती है कि मैंने अगर वीडियो बनाना है तो मैं हर चीज़ को कवर कर लूँ। फिर हमारे प्लांटर्स, देखिए हमारे प्लांटर्स कितने सुंदर लग रहे हैं और आ, बहुत सुंदर लगते हैं, क्योंकि जो बग्गा है यानी कि जो पप्पू है वो क्योंकि इनको टाइम टू टाइम पानी देता है, एवरग्रीन रहते हैं क्योंकि वो पानी डालता रहता है। फिर जिज्जी ने अंदर आके दिखाया कि भाई आज हमने आलू के परांठे बनाए हैं और दही से ये खा रही हैं। अच्छा, इसी बीच ये बोलते हुए दिख रही थी कि दूध की मलाई नहीं आ पाती है, क्योंकि जैसे ही दूध आता है हम लोग को बॉईल कर देते हैं और जिसकी वजह से मलाई नहीं आ पाती, क्योंकि बॉईल करके फिर सब लोग चाय ही बनती रहती है। तीन चार बार तो चाय बन ही जाती है जिज्जी, तीन चार बार, दस बजे वाली चाय है, साढ़े तीन बजे वाली चाय, ग्यारह बजे वाली चाय, और फिर अपनी मर्जी वाली चाय, तो चार पांच बार बोलो बन ही जाती है। फिर जिज्जी ने जब पराठे दिखाए तो जिज्जी को याद आ गया, बताओ एक तरफ मैं दो दो पराठे खा रही हूँ। जिज्जी ने बोल ही दिया भाई वेट लॉस ना एक हफ्ते में नहीं हो सकता, और मैं मीठा भी खा रही हूँ। बाद में उन्होंने अपने पिंपल्स भी दिखाए हैं, मीठा खाने से आ रहे हैं। हाँ, तो बहुत लाइफ लॉन्ग वेट मैनेज करना हो तो लाइफ लॉन्ग ही आप लोगों को देखना पड़ता है। और फिर अपनी ग्रेनाइट दिखा रही थी कि ये ग्रेनाइट रफ है, ये स्टेयर्स पे लगेगा। भैया अब स्टेयर्स पे भी ग्रेनाइट लगेगी, लोगों ने कहा था तो ये रफ है, इस पर स्लिप होने का डर नहीं है। और इसकी कटिंग होनी थी, लेकिन आज अंकल नहीं आए कटिंग वाले। चाय फिर से बनते हुए दिखाई गई है और बाकी ये टाइल्स लग चुकी हैं और रूम रेडी है। माता रानी का मंदिर जिज्जी ने आज सेट किया है दूसरे कमरे में, मतलब जो मम्मी जी का जो नीचे रूम दिखाया गया था, अरे मम्मी ने जो थंबनेल ऐसे किया था, याद आया आपको, ऐसे किया था हाथ, उस वाले रूम में आज मंदिर सेटअप किया गया है। जिस तरह से बड़कन्नी ने अपना मंदिर सेटअप किया था, आज छुटकन्नी ने सोचा चलो नवरात्रे, और मैंने बोला भी था, हाँ पूजा करते हुए नहीं दिखाया, बस एक मंदिर सेटअप जिज्जी ने आज फाइनली लक्ष्मी गणेश जी रखे हुए थे, माता की कोई मूर्ति नहीं थी, वो मंदिर जिज्जी ने दिखाया है।
सेटअप लगाया गया है लक्ष्मी गणेश जी का। पहले दूसरे रूम में था, जिज्जी बता रही हैं, और ऊपर के रूम में ये फाइनल पेंट बेज कलर, ये जो बेज कलर है ना, जिसने इतना दिमाग खाया है ना, ऊपर भी बेज कलर, ठीक है, नीचे भी बेज कलर, बिल्कुल सेम वही वाला हम लोग कलर करा रहे हैं। और हम सर्दी के कपड़े निकाल रहे हैं, सोचा वॉश करके रख दूँ। ये जैकेट मिली है तो जिज्जी ने ये वाली पिंक जैकेट पहन के जो शूट किया है आज, वो शीन से, पहले शीन से इनको मिलते थे कपड़े, हाँ अब शीन से ये लोग थोड़ी मंगाएंगे, शीन इतना एक्सपेंसिव है। तो जिज्जी कह रही है कि अब मैं सर्दियों के कपड़े धोऊंगी, मुझे अच्छा नहीं लगा, कुछ लोग धूप लगा देते हैं, लेकिन नहीं, मैं वॉश करके रखूंगी। वो बात और है, हमने वॉश करके रखे थे, लेकिन नहीं, मेरे को अच्छा लगता है। बहुत खुश हूँ, ऊपर वाला घर तैयार हो गया है, बेज कलर का पेंट। मास्टर बेडरूम में भी हमने बेज कलर का पेंट करा है। ये बेज वाकई जिसने देखा होगा ना उसने भी नोटिस किया होगा आज। एक तो बाथरूम की टाइल्स, ऊपर से बेज कलर का पेंट, क्रीमी कलर का आएगा। और हम तीनों ने सलाह करके, मैंने, मम्मी ने, बग्गा ने, तीनों ने सलाह करके ये पेंट कराया। हमने सोचा था पहले कि नवरात्रों में, फिर जिज्जी ने फाइनली ये जो टाइटल लगाया है ना उस पर जिज्जी आई कि हमने पहले सोचा था कि नवरात्रों में हवन करा के शिफ्ट करेंगे, बट पप्पू बोला पहले पूरा काम हो जाए, है ना, और हमें टाइम नहीं होता, पूरा दिन वर्कर में बिजी होते हैं, चाहते हुए भी काम नहीं होता, <clears throat> छोटे छोटे काम भी इतने सारे हो जाते हैं कि मेरे को टाइम ही नहीं मिलता। मैं क्या ही बताऊँ, इतना व्लॉग बनाने का मन करता है, आप लोग भी वेट करते रहते हो कि मेरा वीडियो आ ही नहीं पाता, भैया एडिटिंग भी करनी होती है। खैर फिर जिज्जी ने दिखाई दिए फाइनली, देखो मेरी यहाँ पे स्किन ऐसी हो गई है, मेरे पिंपल आ गए हैं, मिठ्ठा खा लेती हूँ मैं, क्या ही करूँ, और बहुत ख़राब हो गया है, फेस वाइट हेड्स भी आ गए हैं। विटामिन सी का मैं जो बॉडी शॉप का फेस वॉश है वो ट्राई किया, अब अच्छा लग रहा है फेस। अच्छा हाँ, इस चीज़ से याद आया, जो बग्गा मामा है उसने भी आज एक प्रमोशन वीडियो किया है मम्मा अर्थ का, विटामिन सी का मॉइस्चराइज़र वाला। हाँ खैर अब मुझे सर्दी के कपड़े सारे वॉश करने हैं। मुझे होता है कि मैं इजी में अच्छे से वॉश कर लूँ, फिर उन कपड़ों को यूज़ करूँ। धूप में भी लगा सकते हैं, अगर एकदम से कभी पहनना हो। जिज्जी तुमने जो जैकेट पहन ली एकदम से, है ये तो तुमने वॉश भी नहीं करी अभी, तो वो पहले की तो थी, उस, उसमें गोली वगैरह डाली होगी, डाली थी कि नहीं डाली थी, वो जो नेफ्थलीन बॉल्स होती हैं। फिर जिज्जी ने फिर से वही रिपीट किया, सिंक लग चुके हैं, बालकनी का अभी काम थोड़ा रहता है, बालकनी की रेलिंग लगेगी, सैनिटरी का काम, टॉयलेट सीट्स लगेंगे, दरवाजे आएंगे, खिड़की लगेंगे, लेकिन मैक्सिमम जो पेंट वाला काम है वो फाइनली वो है, पूरा ऑलमोस्ट हो चुका है। और फिर बेड आएगा, फिर हम लोग थोड़ा थोड़ा सामान रखेंगे, डेकोरेट करेंगे। आप लोग बताइएगा मुझे क्या सामान रखना चाहिए, मुझे बहुत खुशी है। हम डेकोरेट करना शुरू कर देंगे। जय माता दी, जल्दी से काम ख़त्म करवाए ताकि नवरात्रों में हल्का सा हवन करवा के हम शिफ्ट हो जाएं। तो जिज्जी जिस हिसाब से काम की स्पीड जा रही है, हमको तो लगता नहीं, पहले भी ऐसी हुआ है, तुम भगवान का नाम बोलती क्यों हो जब कर नहीं पाते हो तो। ऐसे ही पहले बर्थडे पे हम लोग ये कराएंगे वो कराएंगे, होता कुछ भी नहीं है इन लोगों से, है ना। जागरण का बोला था अगर आप लोग को याद हो तो। जिज्जी को है कि बस किसी तरह से हम थोड़ी सी एंट्री तो करें ऊपर, क्योंकि बहुत हो गया सम्मान, कब से लेबर लगी हुई है काम करने में, अब थोड़ा सा फ्रूटफुल कुछ तो हम लोगों को मिले। आप लोगों को समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है, आप लोग लाइक कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं?
फिर जिज्जी ने एक बार दोबारा से मेरे ख्याल से सौ बार बोल चुकी है, हमें गैस लेनी है, गैस ऊपर रखनी है, कौन सी लूँ, दो बर्नर की लूँ, तीन बर्नर की लूँ, लूँगी तो मैं तीन बर्नर की, लेकिन तुम लोग से मैं पूछूँगी ज़रूर, है, क्योंकि कंटेंट है कुछ तो मुझे बोलना है। चार बर्नर की भी मैं ले सकती हूँ, आप लोग मुझे कमेंट करके बताना। भैया ऊपर गेस्ट आएँगे, चाय चुई तो पी लेंगे, गैस हुई तो है, नीचे गद्दे लगाएँगे, शादी में गद्दे लगा के नीचे बहुत ही मज़ा आता है। दोनों रूम्स में गेस्ट आएँगे, नीचे गद्दे लगाएँगे शादी में, काफ़ी सही रहेगा। ये सौ रुपये भैया, एक सौ रुपये गलती है जिज्जी को दिख गया, जिज्जी कह रही ये सौ रुपये मैं मम्मी को दे दूँगी, वरना अगर नहीं दिखते तो बताओ, ऐसी धोने वोने में कहीं शायद गिल्ले हो गए थे जिज्जी, वो भी दिखा रही थी। मैं बहुत खुश हूँ, लेकिन जिज्जी ने फिर फाइनली अपना थोड़ा दुख भी बताया कि मुझे, मेरे को मेरी शादी, जिज्जी के मुँह से एकदम से ये वर्ड निकला दोस्तों, मेरी शादी। फिर जिज्जी ने बोला कि मुझे, मैंने अभी तक अपने कपड़े नहीं लिए हैं भैया, शादी की कोई शॉपिंग नहीं करी है। अरे बग्गा मामा की शादी की शॉपिंग, तो ये काम हो जाए पहले, घर का सारा सामान वामान आ जाए, अरे उसमें भी तो खर्चा हो रहा है मेरा, मैं ही तो करवा रही हूँ, है ना, सारा सामान इतना खर्चा हो रहा है गाइस, मैं क्या ही बताऊँ। अरे जिज्जी ने नहीं बोली, जिज्जी के दिल की बात है ना ये। फिर उसके बाद मैं शॉपिंग भी कर लूँगी, कुछ नहीं अभी तो कुछ भी शॉपिंग नहीं करी है मैं, मैंने घर का सारा काम हो जाए फिर शॉपिंग करेंगे। मम्मी का रूम बस आज मैं फाइनली सेट कर दूंगी, सारा सामान इधर उधर हो रखा है, धूल मिट्टी लगी हुई है, है ना, तो मैं सोच रही हूँ कि मम्मी का रूम तो एटलीस्ट हम लोग सारा सेट कर दें। और पप्पू के रूम में भी भैया बहुत काम होना अभी बाकी है, क्योंकि वुडन वर्क होगा, अलमीरा वगैरह भी बनेंगे, बग्गा मामा ने बताया था, आप लोगों को याद होगा। बहुत काम है, मुझे तो गर्मी का पता ही नहीं चला गर्मी कब आई और कब चली गई। हाँ, अब सर्दियों को मैं एंजॉय करूंगी। जिज्जी सर्दी भी ना पता चलेगी तुम्हें, सर्दी में अभी तो तुम्हारे घर में बहुत काम रहता है और तुम ही करवा रही हो, तुम पे ही डिपेंड होके पूरा घर बनाया जा रहा है। जिज्जी मैं व्लॉग भी नहीं बना पाती हूँ, मैं क्या ही बताऊँ, इतनी बिजी हूँ। फाइनल फाइनल जो व्लॉग्स आएंगे ना, जिसमें जिज्जी फिर से कितनी टाइम बाद जिज्जी ऊपर को होम टूर कराने वाली हैं, हैं आप लोगों ने देखा है, वैसे एम्प्टी होम टूर तो करा ही चुकी हैं कितने बार, वो सामान के साथ होम टूर होगा। हाँ, तो फाइनल व्लॉग्स आपको देखने को मिलेंगे, आपको बहुत ही मज़ा आएगा। थोड़ा बालों की हालत को इग्नोर करना, आजकल तो मेरे पास बिल्कुल टाइम ही नहीं है, तैयार होके वीडियो बनाऊँ ऐसा कभी पॉसिबल ही नहीं है। जिज्जी ये बताओ नहाई हो कि नहीं नहाई हो? उधर गधी खुद आज बोल रही थी लाइफ में तीन चार दिन से नहाई नहीं हो। या तुम लोग क्रिंज व्लॉगर्स क्रिंज तो लाते लाते हो, साथ में नहाते नहीं हो, नवरात्रों में नहा तो लिया करो कम से कम। खैर कपड़े धोने हैं, खाना बनाना है, जिज्जी को याद आ गया। हाँ कल से, कल तो भैया मम्मी घर पे थी तो मैं थोड़ा सो गई, वरना मुझे आराम करने का भी टाइम नहीं मिलता है। ये होता है ना भैया तीन बज गए, साढ़े तीन बजे चाय बनानी चाय बनानी है। अरे जिज्जी क्यों झूठ बोल रही हो, मम्मी थी, हमने देखा था मम्मी जिस दिन छुट्टी वाले दिन बाहर मेहंदी लगा के आराम से लेट गई थी चद्दर ओढ़ के, और तुम ही चाय चुई बना रही थी, तो यहाँ पे क्यों बोल रही हो कि मम्मी होती है थोड़ा मैं रेस्ट कर पाती हूँ। आप लोग बताना क्या लेना है ऊपर के लिए, बस एक फॉर्मेलिटी करनी होती है भैया, टरू वालों को थोड़ा खुश करना होता है। तुम लोग भी बता दो कि क्या सामान हमें ऊपर के लिए लेना चाहिए। बालकनी का कलर थोड़ा हम लोग अलग सा करवाएंगे, पेंट थोड़ा अलग करवाएँगे, हम सोच रहे हैं, आप बताना कौन सा कराना है। नेल पेंट लाई हूँ बट नहीं लगा पाती हूँ, कट भी नहीं कर पा रही हूँ नेल्स, है ना? और फिर इतनी देर में जिज्जी ने, बड़कन्नी जिज्जी ने होम सेंटर कुछ फर्नीचर का लिंक भेजा छुटकन्नी को कि तू ऊपर ये मंगाई हो, ये वाला फर्नीचर हाँ? और आ रही हूँ मम्मी। फिर मम्मी जी ने पीछे से आवाज़ दे के बुला दिया, ये छुटकन्नी चल घर के काम कर, चाय बना हाँ? बड़े आई ब्लॉग बनाने वाली, चल। तो ये है इनका कुछ आज का वीडियो। और उधर Ankush ने भी तारीख पे तारीख करी है, बग्गा मामा दरवाजे शायद सेलेक्ट करने गया था, दरवाजे दिखा रहा था बाहर के हमारे डोर्स में इस तरह के लगवाएँगे। और उधर बड़कन्नी का भी आ गया वीडियो भैया, उसका भी टाइटल कुछ अटपटा सा ही है एज यूजुअल ठीक है? टाइट वो कुछ हमें ऐसा वो दे दिया है मुझे। चलो, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care.